So hello what's up guys, मैं हूं वैभव, वेलकम टू my channel. और आज के इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे कॉलेज के बारे में बात करने वाले हैं जो कि डिजिटल मार्केटिंग में इतना हैवी अमाउंट स्पेंड करती है कि चाहे वो इंस्टाग्राम हो, Facebook हो, यहां तक कि गूगल ही क्यों ना हो, अगर आप लोग इस कॉलेज के बारे में वहां पर सर्च करते हो तो भले ही कुछ मिले ना मिले, बट इस कॉलेज का एड आपको जरूर मिल जाएगा। इस कॉलेज का नाम है Lovely professional University. यूट्यूब पर भी इस कॉलेज के कई सारे रिव्यूज अवेलेबल हैं, बट उन सारे ही रिव्यूज में से शायद ही कोई ऐसा रिव्यू होगा जो कि पेड रिव्यू नहीं है।
भैया ये पेड रिव्यू क्या है?
पेड रिव्यू का मतलब कॉलेज क्रिएटर्स को पैसे देती है ताकि वो उनके कॉलेज के बारे में अच्छे अच्छे रिव्यूज बना सके। एंड ऐसे रिव्यू अक्सर एक तरफा होता है, यानी कि बायस्ड होते हैं। तो अल्टीमेटली इन रिव्यूज को देखकर आपका लॉस ही हो रहा होता है, क्योंकि आपको पूरा का पूरा कहानी या फिर पूरा सच्चाई नहीं पता चल रहा होता। बट ये वीडियो बिल्कुल ही अनबायस्ड है। एंड सिर्फ यही नहीं, हमारे चैनल पर जितने भी वीडियोज या फिर college reviews आते हैं सब कुछ बिल्कुल ही अनबायस्ड, यानी कि एक तरफा नहीं होते हैं। एंड यार इसलिए आप लोग हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हो। एंड बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलते हैं इस कॉलेज के हर एक कच्चे चिट्ठे को खोलते हैं। तो यार ओवरव्यू से अगर हम लोग स्टार्ट करें तो ये कॉलेज 2005 में जलंधर पंजाब में स्टैब्लिश किया गया था। एंड इस कॉलेज को 600 एकर्स के एरिया में बहुत ही शानदार तरीके से बनाया गया है। इंफ्रास्ट्रक्चर तो यार इस कॉलेज का लाजवाब है। एंड कैंपस का एरिया क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा है तो यहाँ पर बहुत सारे फैसिलिटीज आपको यहाँ पर कैंपस में देखने को मिलते हैं, जिसके बारे में हम लोग इन डिटेल आगे बात कर रहे होंगे। एंड एनआईआरएफ द्वारा इस कॉलेज को 51 की रैंकिंग मिलती है in engineering. And college type की बात करें तो ये एक प्राइवेट कॉलेज है। बाकी इस कॉलेज के कनेक्टिविटीज की बात करें तो यार 33 किलोमीटर दूर यहाँ पर अदमपुर एयरपोर्ट है जो कि जलंधर में है। एंड इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी यहाँ से 105 किलोमीटर से दूर है, S G R D J international airport. And railway station की अगर हम लोग बात करें तो यार फगवाड़ा जंक्शन जो कि 9 किलोमीटर दूरी है सिर्फ और सिर्फ इस कॉलेज से, तो यार ये भी बहुत सामने है। एंड अगर आपको अमृतसर जंक्शन जाना है तो यार 95 किलोमीटर आपको यहाँ पर ट्रैवल करना पड़ेगा। कनेक्टिविटीज का आपको यहाँ पर कोई खास इशू नहीं आने वाला है। एडमिशन की बात करें तो यार एडमिशन प्रोसेस यहाँ पर बहुत ही ज्यादा सिंपल है। आप लोगों को यहाँ पर LPU नेस्ट इस कॉलेज का एक अपना एग्जाम है, वो एग्जाम देना पड़ता है। फॉर्म का कॉस्ट मैंने मेंशन कर दिया fifteen hundred rupees for male candidate and thousand rupees for female candidate. And यार मैं अगर आपको सच सच बताऊं तो यार एडमिशन यहाँ पर किसी का भी हो जाता है। टू बी ऑनेस्ट आपको सिर्फ और सिर्फ फॉर्म भर देना है, आपको सामने से वो लोग कॉल करेंगे, मेल करेंगे, भाई तंग कर देंगे। एंड यहाँ पर जेईई मेंस के बेसिस पर भी एडमिशंस मिलते हैं। एंड अगर आपने 90% से ज़्यादा अपने ट्वेल्थ में स्कोर किया है तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट एडमिशंस मिलेगा, आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना पड़ेगा। बाकी यार LPU नेस्ट एग्जाम के बारे में मैंने और भी कई सारे डिटेल्स यहाँ मेंशन किए, जैसे कि ये सीबीटी के फॉर्म में होने वाला है इस बार। हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम में आप लोग इस टेस्ट को दे सकते हो। एग्जाम का ड्यूरेशन अढ़ाई घंटे का है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, इंग्लिश, यहाँ पर आपको इनसे क्वेश्चन आएगा। टोटल आपको यहाँ पर वन ट्वेंटी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं है। एंड यहाँ पर आपका टोटल एग्जाम का मार्क्स है फोर हंड्रेड एंड ट्वेंटी, यानी कि चार सौ बीस मार्क्स। एंड एग्जाम का एप्लीकेशन फॉर्म भी रिलीज हो चुका है बाय the way. First फरवरी से थर्टी फर्स्ट मार्च तक का यहाँ पर ड्यूरेशन है। तो यार अगर आप लोग देख रहे हो तो जल्दी से आप लोग चाहो तो यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हो। LPU की फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो यार यहाँ पर tuition fees 2.4 lakh per year तक आपको यहाँ पर स्पेंड करना पड़ता है विदाउट इंटरनल चार्जेस। यहाँ पर कई सारे इंटरनल चार्जेस होते हैं, जैसे एग्जामिनेशन फी हो गया, जिम हो गया, या फिर स्पोर्ट्स फैसिलिटीज हो गया। तो यार अगर आप लोग कुछ ऐसा एक्स्ट्रा चीज अवेल करना चाहते हो तो उसके लिए आपको अलग से एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ेंगे। हॉस्टल फीस की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर कई सारे हॉस्टल्स अवेलेबल है, standard and apartment, AC, non AC, single bed से सिक्स बेड तक यहाँ पर ऑप्शन मिलता है। तो हॉस्टल्स का तो यार बहुत ही बड़ा यहाँ पर ह्यूज ऑप्शन है। एंड अगर आप लोग इस कॉलेज के वेबसाइट के हॉस्टल वाले पेजेस में जाते हो तो आपको सीधा सीधा ये दिखाया जाएगा largest residential capacity in the world, यानी कि ये दुनिया का सबसे बड़ा हॉस्टल कह सकते हैं। तो ये चीज़ सही है कि नहीं आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। बाकी यार यहाँ पर जो भी रूम्स की फीस है वो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है, बताऊंगा तो यार बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, तो तुम लोग ये वीडियो पॉज करके देख सकते हो। बाकी अगर हम लोग मेस की बात करें तो यहाँ पर टोटल चार टाइप के मेस होते हैं। Basic standard mess with four meals, standard mess with two meals, choice of dishes, आप अपने चॉइस से यहाँ पर डिशेस ले सकते हो एंड उनका चार्जेस भी मैंने मेंशन कर दिया है, तो आप लोग देख सकते हो। लेकिन अगर मैं आपको चार साल का एक टोटल रेंज बताऊं कि आप यहाँ पर चार साल में अपने C S E B.Tech के लिए कितना स्पेंड कर रहे होगे, तो अगर आप यहाँ पर स्टैंडर्ड सिंगल रूम लेके रह रहे हो जो कि सबसे एक्सपेंसिव ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको 17.5 लाख रुपीस के अराउंड स्पेंड करना पड़ेगा, तो ये जान लो। एंड अगर आप सिक्स बेड यानी कि थोड़ा अफोर्डेबल वाले साइड जाना चाहते हो तो यार यहाँ पर 14.5 लाख रुपीस यानी कि 15 लाख मान लो यार, 15 लाख रुपीस आपको यहाँ पर टोटल स्पेंड करना पड़ेगा केवल कॉलेज में। आपका जो अलग खर्चा है वो अलग है भाई। बाकी अगर आप सच में यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हो एंड सोच रहे हो एडमिशन लेने का और हॉस्टल्स के बारे में और भी इन डिटेल जानना चाहते हो, देखना चाहते हो कि हॉस्टल्स कैसे हैं, तो यार आपको LPU जाने की जरूरत नहीं है। मैं एक वीडियो यहाँ पर आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ यार, बहुत अच्छा वीडियो है, मैं खुद रिसर्च करते हुए इस वीडियो पर पहुंचा था। तो यार आप लोग उस वीडियो को देखकर हॉस्टल को बिल्कुल बढ़िया से समझ सकते हो एंड सारे फीचर्स उस वीडियो में बताए गए हैं, तो उसे भी चेकआउट कर सकते हो। लेकिन इस वीडियो के बाद अब भैया यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर मुझे थोड़ा महंगा लग रहा है, क्या यहाँ पर LPU में मुझे स्कॉलरशिप ऑफर किया जाता है? तो यस यार, LPU का ये बहुत ही अच्छा बात है कि आपको कई सारे, मतलब भाई लिटरली बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं फॉर योर स्कॉलरशिप्स। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहला तरीका मैं बताता हूँ स्कॉलरशिप लेने का, आपके टेंथ या फिर ट्वेल्थ के मार्क्स के बेसिस पर आपको यहाँ पर स्कॉलरशिप दिया जाता है। अगर आपने टेंथ या फिर ट्वेल्थ में 95% या उससे ज़्यादा मार्क्स स्कोर किए हैं तो आपको 30% स्कॉलरशिप मिलता है। ओके, एंड यही अगर आपने 90 टू 95% के बीच में स्कोर किया था अपने टेंथ या फिर ट्वेल्थ में तो आपको 25% स्कॉलरशिप मिलता है। एंड अगर आपको 80 टू 89% आया है इन टेंथ या फिर ट्वेल्थ तो आपको 20% स्कॉलरशिप यहाँ पर ऑफर किया जाता है। सेम यहाँ पर LPU नेस्ट के बारे में भी है, LPU नेस्ट में भी अगर आप इतना इतना स्कोर करते हो तो आपको स्कॉलरशिप मिलता है। यार ये सब मैं नहीं बता रहा हूँ, ये सब बोरिंग चीज़ है, तुम लोग खुद भी वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हो। एंड यस, मैं यहाँ पर आपको कुछ स्पेशल स्कॉलरशिप्स के बारे में बता देना चाहता हूँ, जैसे कि यहाँ पर स्पोर्ट्स स्कॉलरशिप है, कल्चरल स्कॉलरशिप है, डिफेंस पर्सनल स्कॉलरशिप है एंड बोर्ड टॉपर स्कॉलरशिप है and scholarship for PWD and EWS। And इतना ही नहीं यार, इसके अलावा भी कई सारे स्कॉलरशिप्स ऑफर कराए जाते हैं। यार मैं उतना लिखता तो बहुत दिक्कत हो जाता। तो यस यार, ये तो बिल्कुल ही क्लियर है कि आपको यहाँ पर LPU में बहुत सारे स्कॉलरशिप्स ऑफर किए जाते हैं। तो अब एडमिशन कैसे होता पता चल गया, फीस स्ट्रक्चर के बारे में पता चल गया, हॉस्टल एंड मेस के बारे में भी पता चल गया। बट आप भी ये चीज़ जानते हो कि यार ये चीज़ें टेम्पररी है एंड जब आप यहाँ पर पास आउट हो जाओगे तो यार कैंपस के बाहर आपको ये सारी चीज़ों से कोई भी ऐसा फायदा नहीं होने वाला है। फायदा आपको सिर्फ एक ही चीज़ से होने वाला है जो कि है प्लेसमेंट्स। अब यहाँ पर कुछ ऐसी बातें हैं जो कि आपका जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है एंड और कोई यूट्यूबर इतना क्लियरली यार ये पॉइंट नहीं एक्सप्लेन करने वाला है। तो यार तुम्हारा भाई एक लाइक तो डिजर्व करता है यार, कर दो यार, किस चीज का वेट करो, कर दो यार, कर दो प्लीज भाई, फ्री है, कर दो। जब मैं इस कॉलेज के बारे में रिसर्च कर रहा था तो ऑब्वियस सा बात है सबसे पहले मैं इस कॉलेज के वेबसाइट पर ही जाऊंगा एंड जैसे ही मैं वेबसाइट के ऊपर गया मुझे सबसे पहले चीज यही शो किया गया है, यही मेरे एकदम फेस पर फ्लैश कर दिया गया, Yasir Mohammad got three C R package. यार ये देखकर किसी को भी लगेगा तीन करोड़ का पैकेज, ओ भाई साहब वाह यार, LPU का तो हाईएस्ट पैकेज बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। आईटीज एंड एनआईटीज का भी इतना हाईएस्ट पैकेज नहीं होता, बहुत सही है LPU. एंड इतने बड़े बड़े नंबर्स देखकर एंड इतना ह्यूज कैंपस देखकर एंड इतना बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर देखकर यार किसी भी स्टूडेंट को लगेगा कि यार ये कॉलेज बेस्ट है, यहीं एडमिशन लेना चाहिए। एंड इसी पॉइंट पर ये बड़े बड़े कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटी हमारे माइंड के साथ, हमारे सबकॉन्शियस के साथ खेल जाते हैं एंड यार हमें बेवकूफ़ बना जाते हैं।
मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का।
बट यार सैड रियलिटी इज, ये बताते हुए भी मुझे हंसी आ रही है कि यार LPU का हाईएस्ट पैकेज तो कभी थ्री करोड़ था ही नहीं, वन करोड़ भी नहीं था, मतलब करोड़ में तो यहाँ कोई गया ही नहीं आज तक। Highest package of LPU is forty two lakh rupees only and average package की बात करें तो यहाँ पर चार से साढ़े चार लाख के बीच में वैरी करता है, साढ़े चार लाख तो शायद ही कभी जाता है यार, ठीक है, एवरेज पैकेज की मैं बात कर रहा हूँ। और रही बात तीन करोड़ के पैकेज की, तो यार इस फोटो को आप लोग एक बार ध्यान से देखो, ठीक है, यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि यार ये जो बंदा है ये एक्चुअली में दो हज़ार अठारह में इस कॉलेज से ग्रेजुएट हो गया था एंड अब जाकर इनका थ्री सी आर का पैकेज लगा है जर्मनी में एंड वहां पर ये काम कर रहे हैं, यानी कि इनका थ्री करोड़ का पैकेज जरूर लगा है बट LPU के थ्रू नहीं लगा यार। यहाँ पर LPU से ये ग्रेजुएट हुए थे, ग्रेजुएट होने के बाद बाहर से खुद मेहनत करके यार प्लेसमेंट उठाया है एंड यार इस चीज़ का फायदा LPU उठा रही है एंड इनके पैकेज को शो करके अपने कॉलेज का प्रमोशन कर रही है। तो ये कहीं ना कहीं मुझे बहुत ही गलत लगता है एंड मुझे लगा कि यार ये आपके साथ शेयर करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है एंड मुझे नहीं लगता कि और कोई यूट्यूबर इतना क्लियरली बोलने वाला है। सो लाइक कर दो एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी यार हम लोग आगे बढ़े तो यार यहाँ पर इस कॉलेज में टॉप रिक्रूटर्स है विप्रो, कॉग्निजेंट, टेक महिंद्रा, यानी कि बेसिकली यहाँ पर मास रिक्रूटर कंपनीज ही सबसे ज़्यादा रिक्रूट कर रही होती है, क्योंकि यार यहाँ का जो स्टूडेंट इंटेक है वो तुम लोग जानोगे तो तुम्हारा सर चकरा जाएगा। एंड टोटल यहाँ पर दो हज़ार बाईस में एक हज़ार पचास कंपनीज विजिट की थी, तो यार ये एक अच्छा नंबर है, ये एक बहुत ही अच्छा नंबर है एक्चुअली में। एंड इनमें से पाँच सौ चार कंपनीज एक्चुअली में ड्रीम कंपनीज थी जो कि यार फाइव लैक्स के ऊपर का आपको सीटीसी ऑफर कर रही होती है। एंड यस, मैं एक और चीज मेंशन करना चाहता हूँ कि यार आगे का भी जो मैं वीडियो बता रहा हूँ वो भी तुम लोग सुन लो, सिर्फ और सिर्फ इस प्लेसमेंट के एनालिसिस के बेसिस पर इस कॉलेज को मत जज करना, क्योंकि यार प्लेसमेंट सच कहूँ तो यार प्लेसमेंट एक नंबर है। अभी वीडियो में भी आपको आगे समझ में आएगा कि यार ये कॉलेज आपको बहुत ही अच्छा एक्सपोजर दे रहा है। बस बात यहाँ पर है कि आप कितना मेहनत करते हो। यहाँ पर कंपनीज भी आ रही हैं, आपको जॉब भी ऑफर किया जाएगा, बट आप उस लायक भी तो होने चाहिए। तो यार सिर्फ सिर्फ इन नंबर्स के ऊपर इस कॉलेज को जज मत कर लेना, पूरा वीडियो देख लो, तुमको समझ में आ जाएगा, फिर एक फाइनल डिसीजन ले पाओगे तुम लोग कि ये कॉलेज एक्चुअली में वर्थ इट है या नहीं। तो यार Lovely professional University के अगर हम लोग एडवांटेजेस की बात करें तो यार काफी सारे एडवांटेजेस है यहाँ पर। सबसे पहला और सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि यार इसका इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही ज्यादा शानदार है। यार छह सौ एकड़ का कैंपस है तो बहुत ही ह्यूज कैंपस है एंड उस ह्यूज कैंपस के अंदर बहुत ही शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर है यहाँ पर। भाई पूरे कैंपस में हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्टिविटी आपको अवेलेबल कराया जाता है, सारे के सारे लैब्स बिल्कुल ही वेल इक्विप्ड हैं एंड मॉडर्न क्लासरूम्स भी है यहाँ पर, जितने भी वो प्रोजेक्टर वाले क्लासरूम्स होते हैं या फिर वो स्मार्ट बोर्ड वाले होते हैं, यहाँ पर सब कुछ आपको अवेलेबल कराया जाता है। तो यार यस यार इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर बहुत ही बढ़िया है। इंटरनेशनल एक्सपोजर यहाँ पर आपको मिलता है। LPU का कई सारे इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ के साथ टाई अप्स है, तो यार यहाँ पर स्टूडेंट एक्सचेंज भी होता है यार, यहाँ से बंदे फॉरेन कंट्रीज में जाकर पढ़ते हैं, फॉरेन के बंदे यहाँ पर आते हैं, तो यार स्टूडेंट एक्सचेंज का भी यहाँ पर सिस्टम चलता है। तो इंटरनेशनल एक्सपोजर भी आपको यहाँ पर अच्छा मिलता है। एंड यहाँ पर आपको मैंने पहले ही बताया वीडियो में कि बहुत सारे नंबर ऑफ मतलब बहुत सारे आपको यहाँ पर स्कॉलरशिप्स ऑफर किए जाते हैं। तो यार ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया स्टूडेंट्स के लिए। Fifty percent of the students, ऐसा एक एनालिसिस मैंने पढ़ा कि fifty percent of the students in LPU get scholarship. तो यार स्कॉलरशिप यहाँ पर कई सारे स्टूडेंट्स को मिलता है एंड बहुत ज़्यादा नंबर में मिलता है, तो ये एक बहुत ही अच्छा यहाँ पर एडवांटेज है। एंड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ यहाँ पर आपको बहुत सारे कॉलेज के कैंपस में देखने को मिलता है। तो ये बात नहीं है कि आपको सिर्फ सिर्फ यहाँ पर पढ़ाया जाएगा, नहीं यार, यहाँ पर पढ़ाई के अलावा भी कई सारे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज कराए जाते हैं जिनमें आप लोग इंडल्ज होकर अपना खुद का पर्सनल ग्रोथ को एक अच्छा बूस्ट दे सकते हो। तो यार ये बात भी तुम लोग जान लो। एंड ये कॉलेज का एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज है कि यार यहाँ पर बहुत ही ईजिली एडमिशन मिल जाते हैं, ठीक है। अब इसको आप लोग प्रो मानते हो कि कौन मानते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, कौन क्यों वो मैं अभी आपको डिसएडवांटेजेस में बताऊंगा। लेकिन यार यहाँ पर एडमिशन बहुत ही ईजिली मिल जाता है, किसी को भी मिल जाता है यार, अगर मैं ऑनेस्टली कहूँ तो। अगले पॉइंट की बात करें तो क्योंकि इसका कैंपस बहुत ही ज्यादा बड़ा है यार, ह्यूज कैंपस है, तो लिटरली आपको हर चीज, लगभग हर चीज आपको कैंपस के अंदर ही अवेलेबल कराया जाता है। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पर इस कॉलेज के पास अपना खुद का एक शॉपिंग मॉल है कैंपस के अंदर में, भाई शॉपिंग मॉल है। एंड ये अगर आपको कम लग रहा है तो यार इस कॉलेज के अंदर अपना खुद का एक क्रिकेट स्टेडियम है भाई, literally full size cricket stadium है एंड बहुत ही बढ़िया स्टेडियम है यार, वो आपको मैं क्लिप्स भी शो कर ही रहा हूँ, तो ये भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। एंड येस, यहाँ पर आपको बहुत ही बढ़िया हॉस्टल्स ऑफर किए जाते हैं यार कैंपस में विथ लॉट्स ऑफ फैसिलिटी, जैसे कि यार यहाँ पर आपको कैंपस के अंदर ही, ठीक है, हॉस्टल के अंदर ही आपको एटीएम्स प्रोवाइड कराए जाते हैं और हॉस्टल एंड कैंपस के अंदर ही आपको कई सारे कैफेटेरिया या फिर जो ईटिंग जंक्शन होते हैं यार वो आपको मिलते हैं। तो यार ये भी एक बहुत ही अच्छा एडवांटेज है। एंड साथ ही साथ इस कॉलेज का बहुत ही डाइवर्स कल्चर है एंड fest तो यार LPU का बहुत ही अमेजिंग होता है। आगे इस बारे में हम लोग बात करेंगे कि कितने सारे fest कंडक्ट कराए जाते हैं LPU के कैंपस में। स्पोर्ट्स फैसिलिटी भी यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज हो सकता है, क्योंकि यार ये यहाँ की जो स्पोर्ट्स फैसिलिटी है ना, वर्ल्ड क्लास की स्पोर्ट्स फैसिलिटी है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर बंदों ने कई सारे मेडल्स निकाल रखे हैं यार स्पोर्ट्स में, चाहे नेशनल मेडल्स हो या फिर इंटरनेशनल मेडल्स हो। तो यार ओवरऑल अगर हम लोग देखें तो यार कॉलेज का जो लाइफ है यार, जो कॉलेज लाइफ है आपका, कैंपस लाइफ है, वो बहुत ही बढ़िया है। एंड भले ही यहाँ पर थोड़ा स्ट्रिक्टनेस बरता जाता है यार हॉस्टल्स को लेकर या फिर जो कैंपस के अंदर बंदे आ रहे हैं उसको लेकर, बट येस यार यहाँ पर ये आप ही के फायदे के लिए है। तो यार यहाँ पर सिक्योरिटी भी एक एडवांटेज हो सकता है, क्योंकि यार यहाँ पर कैंपस में सिक्योरिटी का पूरा ध्यान रखा गया है, चाहे वो कैंपस हो या फिर एकेडमिक बिल्डिंग हो या फिर हॉस्टल्स हो, हर जगह सिक्योरिटी का पूरा ध्यान रखा गया है, हर जगह सीसीटीवी इंस्टॉल्ड है, तो आप लोग हमेशा सर्वेलेंस में ही रहने वाले हो। LPU के कुछ डिसएडवांटेजेस भी अगर हम लोग देखें तो यार यहाँ पर स्टूडेंट इंटेक तो यार बहुत ही ज्यादा हाई है। सच बता तो यार यहाँ पर दस हजार का स्टूडेंट इंटेक है, सिर्फ और सिर्फ B.Tech की बात कर रहा हूं मैं, स्टूडेंट इंटेक तो यहाँ पर माइंड ब्लोइंग है, ठीक है। एंड फीस यहाँ पर बहुत ही ज्यादा हाई है, तो यार इसको आप लोग एज अ कॉन ले सकते हो। एंड ये एक तरह से देखा जाए तो यार यहाँ पर जो आरओआई हमें मिल रहा है एंड जिस तरह का यहाँ पर प्लेसमेंट्स हमें मिल रहे हैं, तो यार थोड़ा सा ये कॉलेज ओवर हाइप लगता है, क्योंकि यार यहाँ पर कॉलेज भी बहुत ही ज़्यादा एग्जैजरेट करके यहाँ पर सोशल मीडिया पर अपना प्रमोशन कर रहा है एंड आप लोगों को जितना कॉलेज है नहीं उससे ज़्यादा दिखाया जा रहा है, तो इसे थोड़ा सा ओवर हाइप कॉलेज भी कह सकते हैं। तो ये भी यहाँ का एक कॉन है। एंड यहाँ पर जो प्लेसमेंट है ना यार वो ठीक ठाक है यार, मतलब ओके ओके प्लेसमेंट है, बट यार जितना फीस लिया जा रहा है आपसे यहाँ पर उस हिसाब का प्लेसमेंट यहाँ पर नहीं ऑफर किया जा रहा है। तो यार ये भी एक बहुत ही बड़ा कॉन है। एंड आपको जो थ्री करोड़ का प्लेसमेंट वाला सीन मैंने आपको बताया, तो यार वो भी एक तरह से यहाँ पर अपना जो हाईएस्ट पैकेज वाला सिस्टम है उसको थोड़ा छुपाया जा रहा है यहाँ पर। एंड यहाँ पर एक और डिसएडवांटेज है कि आपको यहाँ पर एडमिशन बहुत ही इजीली मिल जाता है। ये डिसएडवांटेज ये है क्योंकि अगर इतना इजीली एडमिशन मिल रहा होगा तो लिटरली यहाँ पर हर कोई एडमिशन ले सकता होगा, चाहे वो पढ़ाकू हो, टाइम पास करने वाला हो या फिर बिल्कुल ही टाइम पास करने वाला हो। तो आपको यहाँ पर थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, केयरफुल रहना होगा आप किस टाइप के फ्रेंड्स बना रहे हो। तो इसलिए यहाँ पर जो ईजी एडमिशन वाला पॉइंट था उसे मैंने कॉन्स में भी इंक्लूड किया है। LPU के कुछ इंटरनल फैक्ट्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो यार इसका कैंपस बहुत ही ह्यूज है एंड वर्ल्ड क्लास का इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर प्रोवाइड कराया गया है। बट यार इस कैंपस में, इस कॉलेज के कैंपस में नॉन वेजिटेरियन बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। आप लोग चाहो तो बाहर जाके खा सकते हो, कैंपस के अंदर आप लोग नॉन वेज फूड लेकर नहीं आ सकते हो, भले ये कॉलेज पंजाब में क्यों ना हो, लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वेज फूड ही अलाउड। अगले पॉइंट की बात करें तो LPU में B.Tech के अलावा भी मतलब यार टोटल यहाँ पर 300 से भी ज्यादा कोर्सेज ऑफर किए जाते हैं। तो यार ये भी एक अच्छा इंटरनल फैक्ट है। लेकिन यार यहाँ पर इतने सारे कोर्सेज आपको ऑफर किए जा रहे हैं, उसके वजह से यहाँ पर कैंपस के अंदर पॉपुलेशन जो है बहुत ही ज्यादा हाई है, यानी कि मतलब 50,000 का यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर बताया जाता है कि 50,000 स्टूडेंट्स फ्रॉम 70 प्लस कंट्रीज यहाँ पर इस कैंपस में प्रेजेंट होते हैं एट एनी टाइम। तो यार यहाँ पर कैंपस भले ही बहुत बड़ा है, बट यार यहाँ पर स्टूडेंट डेंसिटी भी बहुत ही ज्यादा है यार, पचास हजार बच्चे हैं यहाँ पर यार, एंड उन पचास हजार बच्चों पर सिर्फ और सिर्फ चार हजार फैकल्टीज यहाँ पर अपॉइंटेड है। तो यार ये भी तुम लोग जान लो, टीचर स्टूडेंट रेशियो भी बहुत बढ़िया नहीं है, बट यार still it is okay in terms of private college. And student intake तो मैंने आपको बता ही दिया यार, दस हजार का स्टूडेंट इंटेक है। अगले पॉइंट की बात करें तो यार इस कॉलेज का दो सौ से भी ज्यादा इंटरनेशनल एंड नेशनल यूनिवर्सिटीज के साथ टाई अप है। तो यहाँ पर आपको एक्सपोजर बहुत ही बढ़िया मिल रहा होगा, यहाँ पर स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम्स भी चल रहे होते हैं, तो यार आप लोग बाहर भी जाकर पढ़ सकते हो इस कॉलेज के थ्रू। बाकी स्पोर्ट्स फैसिलिटी भी यहाँ पर बहुत ही बढ़िया है यार, LPU का वर्ल्ड क्लास का यहाँ पर स्पोर्ट्स फैसिलिटीज आपको देखने को मिलता है। एंड हॉस्टल्स भी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ह्यूज है, स्पेशियस है, एंड जितना हो सके यहाँ पर हॉस्टल में आपको फैसिलिटीज प्रोवाइड कराया जाता है। एटीएम आपको हॉस्टल के अंदर ही मिलेगा एंड सिक्योरिटी भी बहुत ही ज़्यादा टाइट रखा गया हॉस्टल्स के लिए। एंड कैंपस के अंदर ही आपको Domino's and cafe coffee day भी अवेलेबल कराया गया है। तो यार मजे तुम्हारे सही है। LPU के fest के बारे में अगर हम बात करें तो टोटल यहाँ पर पांच fest कंडक्ट कराए जाते हैं, जिसमें से पहला है वन वर्ल्ड जो कि एक कल्चरल fest है, यूथ वाइब जो कि यूथ fest है, इन्फर्नो जो कि स्पोर्ट्स fest है, स्पेक्ट्रा जो कि टेक fest है एंड उत्कर्ष जो कि मैनेजमेंट fest है। तो यार यहाँ पर कई सारे fest कैंपस में कंडक्ट कराए जाते हैं थ्रू आउट द ईयर। तो कैंपस लाइफ आपका बढ़िया है एंड fest के कुछ ग्लिम्सेस भी तुम लोग देख सकते हो यार अपने स्क्रीन पर। बाकी यार स्पोर्ट्स फैसिलिटी के बारे में तो मैंने ऑलरेडी आपको बहुत कुछ बता दिया है कि यार वर्ल्ड क्लास का स्पोर्ट्स फैसिलिटी है। बाकी यार मैंने बहुत कुछ यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आपको इस पीडीएफ का डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिलेगा, आप लोग चाहो तो डायरेक्टली पीडीएफ देखकर यहाँ पर सब कुछ देख सकते हो। अगर मैं इतना बताने लग गया तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा एक्सटेंड हो जाएगा एंड इतना लंबा वीडियो मुझे नहीं लगता कि कोई देखना पसंद करेगा। एंड में अगर हम लोग कंक्लूजन की बात करें तो यार यहाँ पर उन स्टूडेंट्स को एडमिशन लेना चाहिए जो कि फाइनेंशियली इस कॉलेज को अफोर्ड कर पाए एंड यार लोन वोन के चक्कर में इस कॉलेज के लिए मत पढ़ना, मैं ऐसा सजेस्ट करता हूँ आपको। अगर आपको और कोई कॉलेज नहीं मिल रहा है जो कि LPU से अच्छा है, या फिर अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि इससे अच्छा कॉलेज आपको नहीं मिलने वाला है, तभी यहाँ पर आप लोग एडमिशन लेने के बारे में सोचना है। एंड अगर आपको नहीं पता है कि यार इंडिया में जेई के अलावा भी कई सारे ऐसे एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जाते हैं जिससे आपको इंडिया के टॉप engineering colleges में एडमिशन मिल सकता है, तो यार आप लोग इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। इसमें मैंने आपको टॉप टेन एग्जामिनेशन के बारे में बताया है जिससे आपको इंडिया के टॉप कॉलेजेस में एडमिशन मिल सकता है। तो यार ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करने वाला है। एंड LPU पे अगर हम लोग वापस आए तो नो डाउट LPU एक अच्छा कॉलेज है, क्योंकि यार यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर मिल रहा है, सबसे पहला बात। दूसरा बात, यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा एक्सपोजर मिल रहा है यार, इंटरनेशनल एक्सपोजर मिल रहा है। एंड ऐसा बात नहीं है यार यहाँ पर कंपनीज नहीं आती है, कंपनीज यहाँ पर आती है, बट यार क्योंकि स्टूडेंट्स उतना केपेबल नहीं होते हैं मुझे ऐसा लगता है, तो यार ऑब्वियस बात है प्लेसमेंट का जो ग्राफ है वो बहुत ही ज्यादा हाई नहीं जाएगा। तो ये चीज बिल्कुल ही क्लियर रखो कि अगर आप मेहनत करते हो एंड सही ग्रुप के साथ अपने कॉलेज में रहते हो तब यार नो डाउट आपको यहाँ पर एक अच्छा प्लेसमेंट ऑफर किया जाएगा एंड आप एक अच्छा प्लेसमेंट ले पाओगे। अगर आपके पास स्किल नहीं है तो यार आपको आईटी में भी बहुत ही अच्छा प्लेसमेंट नहीं मिलने वाला है। तो ये था एक detail video on Lovely Professional University.
मेरे हिसाब से तो यार मैंने सब कुछ कवर कर दिया हो, फीस स्ट्रक्चर हो, हॉस्टल हो एंड प्लेसमेंट का जो सीन था वो तो मैंने आपको बता ही दिया। तो आई होप कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। एंड इसके अलावा भी अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग यार कमेंट करो, आपके लिए तो हम बैठे हैं, आपको जितना जल्दी हो जाए हम रिप्लाई देंगे। एंड यहाँ तक वीडियो देख ही लिया है तो यार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना यार, बहुत सपोर्ट मिलता है आपका एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब से। और मिलते हैं आपसे एक ऐसे ही शानदार वीडियो में, तब तक के लिए signing off Vaibhav, thank you for watching, bye bye.